दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कीप क्लीन एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करें। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको प्ले स्टोर में जाना और गाइस प्ले स्टोर में कीप क्लीन एप्लीकेशन को सर्च करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको इस वाले लोगो वाली आपको डाउनलोड करना और यहाँ पर आप देखते हो इस एप्लीकेशन के ten lakh plus downloading complete है, 3.9 का स्टार रिव्यूज़ रेटिंग है। और गाइस यहाँ पर अबाउट दिस ऐप में इस एरो पर क्लिक करके दोस्तों इस एप्लीकेशन के बारे में कंप्लीट डिटेल्स में यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देख सकते हो। और दोस्तों इस एप्लीकेशन में गाइस आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। गाइस आप अपने मोबाइल को कम्प्लीटली स्कैन कर सकते हो, क्लीन कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन मिलता है, प्राइवेसी सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर प्रॉक्सी सर्वर का ऑप्शन मिल जाता है जहाँ पर आप फास्टेड सर्वर कनेक्ट कर सकते हो। तो अगर आप जानना चाहते हो कि इसे कैसे यूज़ करना है तो सबसे पहले आपको इसे ओपन करना है। जैसे ही दोस्तों आप अपने मोबाइल में कीप क्लीन एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको इस एप्लीकेशन का यूज़र इंटरफेस मिल जाएगा। आपको इस एप्लीकेशन को आपको कम्प्लीटली यहाँ पर आपको लोड होने देना है और जैसे ही एप्लीकेशन लोड हो जाएगा इसके बाद यहाँ पर कुछ ऐड शो करेगी तो ऊपर से आपको ऐड को यहाँ पर आपको स्केप कर लेना है।
आपके फ़ोन पर बहुत ज़्यादा जंक।
ऐड को यहाँ पर स्किप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको सबसे पहले फास्टेड सर्वर कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आपको जो है इस बीच वाले बटन पर क्लिक करना है या फिर आपको जो है ओके ऑप्शन पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपके मोबाइल में फास्टेड सर्वर कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना, आप देख सकते हो कुछ ऐड शो कर रही है।
संदेश भरा हुआ है, अपना फ़ोन साफ़ करें।
तो यहाँ पर गाइस आपको ऊपर से ऐड को स्किप करना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फास्टेड सर्वर कनेक्ट हो चुका है।
संदेश भरा।
इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो फास्टेड सर्वर कनेक्ट हो चुका है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको कनेक्ट वीपीएन पर क्लिक करना है और इसके बाद आप देख सकते हो कनेक्टेड यहाँ पर शो करा है। तो फिर से गाइस आपको बैक ऑप्शन पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको जो है अलग अलग फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर आपको फ़ोन बूस्टर का ऑप्शन है, सीपीयू ऑप्टिमाइज का ऑप्शन है, बैटरी सेवर का ऑप्शन है और वीपीएन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप जिस भी तरीके से यहाँ पर आप देखते हो फ़ोन बूस्टर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल को कम्प्लीटली यहाँ पर आप बूस्ट कर सकते हो। अगर आपका मोबाइल ज़्यादा हैंग करा है तो फ़ोन बूस्टर पर क्लिक करने के बाद अपने मोबाइल को कम्प्लीटली बूस्ट करने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल के फालतू की फाइल्स वगैरह रिमूव हो जाएगी और गाइस आपका मोबाइल जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा और स्मूथली आपका मोबाइल वर्क करेगा, आपका मोबाइल ज़्यादा हैंग नहीं करेगा। तो यहाँ पर आप देखते हो ऑप्टिमाइज हो चुका है। इसके बाद गाइस सीपीयू कूलर पर क्लिक करने के बाद अगर आपका मोबाइल ज़्यादा हीट करता है तो सीपीयू कूलिंग पर क्लिक करने के बाद आपको कूल डाउन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद अगर आपका मोबाइल ज़्यादा हीट करा है तो ऐसे में आप सीपीयू ऑप्टिमाइज फीचर्स को यूज़ करके आप अपने मोबाइल में सीपीयू को कूलिंग कर सकते हो। और यहाँ पर कुछ ऐड शो करेंगे तो ऐड को आपको क्लोज़ करना और इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है।
और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको बैटरी सेवर का ऑप्शन मिल जाता है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपके मोबाइल की बैटरी ज़्यादा खर्च हो रही है तो ऐसे में गाइस आप बैटरी सेवर फीचर्स को यूज़ कर सकते हो, जैसे कि दोस्तों आपके मोबाइल की बैटरी ज़्यादा खर्च नहीं होगी, काफ़ी हद तक सेव रहेगी। तो यहाँ पर आप बैटरी सेवर फीचर्स को भी आप स्कैन कर सकते हो। और गाइस वीपीएन ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में फास्टेड सर्वर को आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर अभी मेरे मोबाइल मेरे मोबाइल में ऑलरेडी यहाँ पर फास्टेड सर्वर कनेक्टेड है। तो गाइस मैं यहाँ पर वीपीएन पर क्लिक करके इसे जो है यहाँ पर आप देख सकते हो इस बटन पर क्लिक करके फिर से आप इसे डिस्कनेक्ट कर सकते हो, स्टॉप कर सकते हो। तो अभी फ़िलहाल मेरे मोबाइल से यहाँ पर ये डिस्कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर कुछ ऐड आ चुकी तो आपको ऊपर से ऐड को जो यहाँ पर टाइमर शो हो जाएगा और आपको ऐड को यहाँ पर skip कर लेना है।
Notice, your phone hidden garbage has reached the limit.
और इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको जो है यहाँ से आपको आप देख सकते हो कट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप अपने मोबाइल में कीप क्लीन एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो और गाइस आप अपने मोबाइल को कम्प्लीटली यहाँ पर आप बूस्ट कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा।